आज की वीडियो में हम जानेंगे कि किसी भी मोटर को चालू करने के लिए एक starter की ज़रूरत क्यों पड़ती है। जैसे कि हम देखते हैं छोटी छोटी मोटरों को चालू करने के लिए उनको सीधे ही पावर दे देते हैं तो मोटर चालू हो जाती है, लेकिन जो मोटर बड़ी होती है या ज़्यादा रेटिंग की होती है उनको चालू करने के लिए हमें starter की ज़रूरत होती है, चाहे वो starter डीओएल हो या फिर स्टार डेल्टा हो। ये सवाल हमसे इंटरव्यू में भी पूछा जाता है कि हम मोटर में starter का इस्तेमाल क्यों करते हैं और starter का काम क्या होता है। सबसे पहले हम कुछ पॉइंट देख लेते हैं जिससे पता लगेगा कि हमें starter की ज़रूरत क्यों पड़ती है। तो सबसे पहला पॉइंट है रिड्यूसिंग स्टार्टिंग करंट। जब भी इंडक्शन मोटर को चालू किया जाता है तो मोटर उसकी रेटिंग के तीन से पाँच गुना तक ज़्यादा करंट लेती है। अगर इतना ज़्यादा करंट किसी भी मोटर को सीधा ही दिया जाए तो उसकी वाइंडिंग जल सकती है। तो इसी स्टार्टिंग करंट को कम करने के लिए starter का उपयोग किया जाता है। अब आपके मन में सवाल आया होगा कि मोटर स्टार्टिंग में इतना ज़्यादा करंट क्यों लेती है। जब भी किसी मोटर को चालू किया जाता है तब उसका रोटर रुकी हुई हालत में होता है और रुकी हुई हालत के कारण मोटर एक Transformers की तरह ही व्यवहार करती है, क्योंकि उस समय तक उसमें कोई घूमने वाला भाग नहीं होता, तो Transformers की तरह बिहेव करने के कारण ही वो शुरुआत में ज़्यादा करंट लेने लगती है। अब starter करंट को कैसे कंट्रोल करता है या फिर घटाता है, हम सबसे पहले स्टार डेल्टा को समझते हैं। स्टार डेल्टा में तीन कॉन्टेक्टर मेन, स्टार और डेल्टा ये दिए होते हैं। जब मोटर को चालू करते हैं तो मोटर मेन और स्टार में चालू होती है। जैसा कि हम सभी जानते हैं मोटर स्टार में चालू होती है तो उसकी हर एक वाइंडिंग पे सिंगल फेज की पावर दी जाती है। तो ऐसे में वोल्टेज कम होने के कारण रेटिंग से ज्यादा करंट लेने पे भी इतना ज्यादा करंट नहीं हो पाएगा कि वो मोटर की वाइंडिंग को जला सके। जैसे ही मोटर अपनी पचहत्तर से अस्सी परसेंट की स्पीड पे आ जाती है तो starter का डेल्टा चालू हो जाएगा और स्टार बंद हो जाएगा। अब डेल्टा में जाने के समय मोटर का रोटर घूम रहा होगा, तो ऐसे में वोल्टेज ज्यादा हो जाएगी तो भी मोटर पे ज्यादा वोल्टेज आने पे वो अपनी रेटिंग के अनुसार ही करंट लेगी, इससे मोटर पे कोई खतरा नहीं होगा। तो इस तरह से स्टार डेल्टा starter में शुरुआती करंट को कंट्रोल किया जाता है। अब बात करते हैं ओवरलोड प्रोटेक्शन की। जब भी किसी starter को मोटर से जोड़ते हैं तो उसके साथ ओवरलोड प्रोटेक्शन भी लगाते हैं, जो कि मेन कॉन्टेक्टर के साथ लगी होती है। इस रिले में हमें ओवरलोड प्रोटेक्शन मिलती है। यह ओवरलोड रिले starter को ट्रिप करवा देगी और मोटर स्टॉप हो जाएगी। इससे हमारी मोटर जलने से बच जाएगी। अगर इसमें ओवरलोड रिले नहीं होगी तो लगातार ज्यादा करंट लेते रहने के कारण हमारी मोटर जल सकती है। तो starter को इस्तेमाल करने का दूसरा कारण यही है कि हमें इसमें ओवरलोड प्रोटेक्शन मिल जाती है, जिससे हमारी मोटर जलने से बच जाती है। अब बात करते हैं ऑपरेटर सेफ्टी की। जब भी कोई starter बनाते हैं तो उसको ऑन और ऑफ करने के लिए एक पुश बटन लगाते हैं। पुश बटन को हम मोटर और starter से जितना चाहे उतना दूर लगा सकते हैं, ये हमारी मर्जी के ऊपर निर्भर करता है। इसको हम रिमोट कनेक्शन भी कहते हैं। ऐसे में मोटर या starter के सर्किट में शॉर्ट सर्किट या ब्लास्ट हो सकता है। तो ऐसे में अगर ऑपरेटर पास से चालू करेगा तो वो इसकी चपेट में आ सकता है, और अगर दूर से पुश बटन के द्वारा ऑपरेट करेगा तो हमारा जो ऑपरेटर है उसको कोई खतरा नहीं होगा। अब बात करते हैं डीसी मोटर आर्मेचर प्रोटेक्शन की। जैसा कि इसके नाम से ही पता चल जाता है, यह डीसी मोटर के लिए इस्तेमाल किया जाता है। अब डीसी मोटर के आर्मेचर का जो रेजिस्टेंस है वो काफी कम होता है। ऐसे में अगर उसमें से ज्यादा करंट फ्लो करेगा तो उसका आर्मेचर जल सकता है। अब समझ लेते हैं यहाँ पे करंट कैसे कम होता है। मान लेते हैं हम डीसी आर्मेचर को दो वोल्ट दे रहे हैं और इसका रेजिस्टेंस जो है वो दो ओम है। तो अब देखते हैं इसमें कितना करंट फ्लो करेगा। तो यहाँ पे जैसे हम सब जानते हैं I is equal V by R होता है, तो यहाँ पे 220 वोल्ट हमारी वोल्टेज है और दो ओम हमारा रेजिस्टेंस है। तो यहाँ पे हम 220 बाय दो करेंगे तो हमारा 110 एम्पियर निकल के आता है। अगर इतना ज्यादा करंट सीधा मोटर में जाता है तो उसका आर्मेचर जल सकता है। अब इसीलिए हम इसके starter में बहुत सारे रेजिस्टेंस को जोड़ते हैं। तो जैसे जैसे मोटर की स्पीड ज्यादा होती जाएगी इसका रेजिस्टेंस एक एक करके कम होता जाएगा। तो इस प्रकार से हमारी जो मोटर है वो सेफ मोड में चलती रहेगी। तो उम्मीद है मोटर में starter का इस्तेमाल क्यों किया जाता है, इससे जुड़ी हुई ये जानकारी आप पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो आप हमारी वीडियो को लाइक कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं और शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ। इसके अलावा अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। और अगर आप इलेक्ट्रिकल से जुड़े हुए आर्टिकल हिंदी में पढ़ना चाहते हैं तो इसके लिए आप हमारी website W W W dot electricalhelp dot in पर विजिट कर सकते हैं।